और जितने भी बड़े बड़े फैसले भारतीय जनता पार्टी ने लिए हैं उससे न केवल अर्थव्यवस्था खराब हुई है बल्कि हमारा आम आदमी परेशान हुआ है।
सर, सीबीआई की रेड वहां पर भी पड़ी है, मनीष सिसोदिया भी, आम आदमी पार्टी भी अछूती नहीं रही गिरफ्त से सीबीआई।
देखिए, जानबूझ करके उन्हें घबराहट है भारतीय जनता पार्टी को, हिमाचल की घबराहट है कि आप पार्टी भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ कर देगी। आप पार्टी से घबराहट है गुजरात में उन्हें कि गुजरात में हो सकता है परिणाम ऐसे बदल जाएं जो आपके पक्ष में चले जाएं। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी जो जो विपक्ष के लोग हैं उन पे समय समय पर सीबीआई, समय समय पर ईडी, और मुझे ये लगता है कि आप जैसी पार्टी और सिसोदिया जैसे नेता सीबीआई से और ईडी से घबराएंगे नहीं।
अखिलेश जी, आप भी एक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। मेरा सवाल ये है कि जिस तरह से बीजेपी के संसदीय बोर्ड बना है उसमें कई मुख्यमंत्रियों को नहीं रखा। नितिन गडकरी जो कि बड़े नेता हैं, उन्होंने एक बयान दिया था कि लगता है कि अब सत्ता के लिए काम हो रहा है, तो ये सब उसी की रूपरेखा और देखते हुए किया जा रहा है।
हालांकि दूसरी पार्टी के लिए मैं कोई वो नहीं हूँ कि जवाब दूँ, लेकिन जो अखबारों के माध्यम से मुझे पढ़ने का मौका मिल रहा है या जो चर्चा चल रही है वो यही है कि लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी अपने ही नेताओं के अब पर कतरने में लग गई है।
सर, एक सवाल और है सर,
उत्तर प्रदेश में एक मुख्य सवाल है कि उत्तर प्रदेश में कुछ दिनों के अंदर ही सीएम, दोनों डिप्टी सीएम नड्डा साहब से मुलाकात करते हैं। 2024 के लिए रणनीति बनाई जा रही है। क्या तीसरी बार उत्तर प्रदेश फिर से एक बार मोदी जी को जिताने वाला है क्या यहाँ पर?
सामने
यूपी और यूपी की जनता इस बार इंतज़ार कर रही है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो वादे किए हैं वो कितने पूरे हुए हैं। जैसा मध्य प्रदेश में दिखाई दे रहा है, किसानों के सामने संकट पैदा हुए समय समय पर। ये अलग बात है अगर प्राइवेट कंपनी गेहूं नहीं खरीदती, प्राइवेट कंपनी बाज़ार से अगर गेहूं न खरीदती होती, या दुनिया में जिस तरीके से गेहूं की डिमांड बढ़ी है, अगर वो डिमांड नहीं होती तो शायद हमारे किसानों को वो कीमत नहीं मिलती। यही हालत उत्तर प्रदेश में है। बीजेपी के लोग किसी को मिल लें और तैयारी कर लें, लेकिन इस बार जनता उनके खिलाफ खड़ी है क्योंकि उनके पास जवाब नहीं है। अभी 12 जिलों की भर्ती निकली है अग्निवीर की। कोई कल्पना कर सकता है कि 12 जिलों की भर्ती में 1,13,000 नौजवानों ने फॉर्म भरे हों, और अभी तक सरकार ये नहीं बता रही कि 1,13,000 जो फॉर्म भरे हैं उनमें से कितने को अग्निवीर बनाया जाएगा। इस सरकार ने जब से काम करना शुरू किया है कुछ लोगों को बड़ा बना दिया, कुछ उद्योगपतियों को बड़ा बना दिया। सबसे ज़्यादा धोखा मध्यम वर्ग, गरीब, किसान और नौजवानों के साथ भारतीय जनता पार्टी ने किया।
सर, जो तस्वीर बिहार में देखने को मिली है सर, क्या
बिहार में देखने में आया है कि विपक्ष का चेहरा बनना चाह रहे हैं नीतीश कुमार जी, या
देखिए, अच्छी बात है कि ये लगातार विपक्ष का प्रयास है। मुझे उम्मीद है कि जो संदेश बिहार से गया है और प्रदेशों में कहीं ना कहीं विपक्ष की पार्टियां विपक्ष में जो हैं वो लोग एक होंगे।
क्या बीएसपी और सपा एक होगी सर?
तो मध्य प्रदेश में भी क्या महागठबंधन बनेगा क्या?
बीएसपी और सपा एक होगी सर लोकसभा में?
उत्तर प्रदेश बड़ा प्रदेश है, बहुत दल है वहाँ पर, कौन किन के साथ जाएगा अभी मैं ये नहीं कह सकता।
अखिलेश जी, गठबंधन के सवाल पर, गठबंधन में क्या समाजवादी पार्टी अभी कोई प्लानिंग नहीं कर रही है किसको नेता बनाया जाए, किसको?
सर मथुरा में
समाजवादी पार्टी ने कई गठबंधन किए हैं, गठबंधन कांग्रेस से भी किया, गठबंधन बहुजन समाज पार्टी से भी किया, गठबंधन समाजवादी पार्टी ने क्षेत्रीय दलों से भी किया, क्षेत्रीय दलों को आगे भी बढ़ाया। मैं ये कह सकता हूँ कि समाजवादी पार्टी पे अनुभव है और अनुभव के साथ आने वाले समय में पार्टी फैसला लेगी कि किस तरीके से आगे बढ़ें।
कांग्रेस से गठबंधन करेंगे कांग्रेस से?
सर Madhya pradesh में यादव समाज को क्या अपॉर्चुनिटी देंगे विधानसभा इलेक्शन में कुछ?
अभी वैसे यादव समाज की सभा की आबादी बहुत है, यहाँ यादव समाज को सोचना चाहिए किधर चलें।
सर मथुरा में आज से कार सेवा होनी थी जगत गुरु में।
ये जो भारतीय जनता पार्टी वाले हैं समाज में हमेशा नफरत पैदा करेंगे।
सर ओबीसी नगर निगम चुनाव यूपी में लड़ेंगे, उन्होंने ऐलान
कौन?
ओवैसी।
ओबीसी,
देखिए, ये चुनाव तो कोई भी दल लड़ेगा, उसको रोक नहीं सकते हैं।
इसका क्या असर पड़ेगा यूपी में आपकी पार्टी?
ये तो लोकतंत्र है, कोई भी दल लड़ सकता है और लड़ना भी चाहिए दलों को कम से कम, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के इशारे पे नहीं लड़ना चाहिए।
Madhya Pradesh में ये बोलते हैं कि वो भाजपा के इशारे में रहते हैं और नुकसान कांग्रेस का होता है। फिर ये इस बात के यूपी में आपका।
ये कई बार ऐसे हमारे लिए समाजवादी पार्टी आज से नहीं, समाजवादी पार्टी कब से लड़ रही है और समाजवादी पार्टी की अपनी विचारधारा है, हम किसी का नुकसान करना नहीं चाहते। समाजवादी पार्टी अपनी विचारधारा के साथ जनता को जोड़ना चाहती
आप MP में कितनी सीटों पर लड़ेंगे MP में विधानसभा?
है। अभी तय नहीं किया, लेकिन संगठन से बात करेंगे। पिछली बार भी कई सीटों पे लड़े थे, नंबर 2 पे भी कई थे। जो हमारे अच्छे लड़ते हैं उन्हें भारतीय जनता पार्टी ले लेती है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।